नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अरूप मेरे YouTube channel health friend में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं PREGNANCY के समय पर कुछ जो करना चाहिए और जो कुछ नहीं करना चाहिए उन स्टेप्स के बारे में आपके सामने कुछ जानकारी शेयर करने जा रहा हूँ। उससे पहले कि मैं ये वीडियो स्टार्ट करूँ, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक करना ना भूलें। आपके मन में जो भी सवाल पैदा होते हैं उसे कमेंट के रूप में आप ज़रूर मुझ तक पहुंचा सकते हैं और सुझाव भी कमेंट के रूप में मुझे भेज सकते हैं। तो मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं कि PREGNANCY एक बहुत इम्पोर्टेंट मुकाम है महिलाओं की ज़िंदगी में। गर्भ धारण करने के बाद कुछ डूज एंड DON'TS होते हैं जिनको फॉलो करना चाहिए। डूज का मतलब जो करना चाहिए और DON'TS का मतलब है जो नहीं करना चाहिए। किसी भी गर्भवती को multivitamins जैसे डॉक्टर फॉलिक एसिड, कैल्शियम या फेरस सल्फेट या विटामिन डी अगर प्रेस्क्राइब करते हैं तो उसे समय अनुसार ज़रूर लेना चाहिए। डाइट में जो BALANCED DIET है, जितनी कैलोरी डॉक्टर ने सलाह दिया है उसको ज़रूर मेंटेन करना चाहिए, जिससे पेट में पलने वाला बच्चा वो हेल्दी हो और बिल्कुल स्वस्थ होकर के प्रसव हो। नींद जो है वो पूरी तरह से लेना चाहिए, सफिशिएंट स्लीप लेना चाहिए। कम से कम 7 से 9 घंटे तक किसी भी गर्भवती को सोना चाहिए। हल्के कसरत WORKOUT ज़रूर करने चाहिए, बिल्कुल बेड रेस्ट पे नहीं रहना चाहिए। नॉर्मल वॉकिंग करना या नॉर्मल जो एक्सरसाइजेज हैं जो डॉक्टर के सलाह अनुसार ज़रूर करना चाहिए। SEAFOOD ज़रूर खाया जा सकता है। समुद्री जो खाद्य पदार्थ हैं उसको खाने से कोई नुकसान नहीं है, उसको ज़रूर आप ले सकते हैं। शारीरिक संबंध जो है ज़रूर किया जा सकता है, लेकिन कंफर्टेबल पोजीशन और कंफर्टेबिलिटी को जान करके करना चाहिए। योगा प्राणायाम ज़रूर करना चाहिए, मेडिटेशन भी कर सकते हैं। योगा प्राणायाम और मेडिटेशन करने से शरीर के ऊपर कोई कुप्रभाव नहीं पड़ता है। बच्चा जब भी पेट में आ जाए तो 2 टीके वैक्सीन्स के लग, जो टेटनस के वैक्सीन्स हैं, टेटवैक के लगाए जाते हैं, उनको ज़रूर लगाना चाहिए। उसके साथ साथ कोई भी फ्लू रिलेटेड इन्फेक्शन का वैक्सीन्स अगर डॉक्टर ने सुझाव दिया है, सलाह दिया है तो ज़रूर लगवाना चाहिए या लगवा सकते हैं।
वेट ज़्यादा गेन ना करे, इस चीज़ को ज़रूर ध्यान देना चाहिए। वेट को एक नॉर्मल मात्रा तक ही मेंटेन करने की कोशिश करना चाहिए। अगर दांत सही नहीं है तो आप इस पीरियड में डेंटिस्ट ज़रूर दिखा सकते हैं और अपने से दवाइयाँ ना लीजिए, पेन किलर बेहतर है कि दांत दर्द या दांत के कोई भी इन्फेक्शन है, डेंटिस्ट की सलाह ज़रूर लीजिए। जो किया जा सकता है वो तो मैंने आपको जानकारी दे दिया, जो नहीं करना चाहिए उसके बारे में कुछ जानकारी शेयर करूंगा। स्मोकिंग बिल्कुल वर्जित रखना चाहिए, ALCOHOL बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। कोई भी मीट वगैरह मांसाहारी भोजन कर रहे हैं तो उसे अच्छे से पका के लेना चाहिए, आधे पके हुए या कच्चे रॉ में नहीं लेना चाहिए। बिना गर्म किए उबाले हुए दूध को बिना उबाल करके नहीं लेना चाहिए, पूरी तरह से पाश्चराइज्ड हो करके जो मिल्क उबाल करके जो निकलेगा उसे ही पीना चाहिए। हॉट टब या साउना में नहीं बैठना चाहिए। कैफीनेटेड ड्रिंक्स, कॉफ़ी वगैरह ना ले तो ज़्यादा बेटर है। किसी भी घर में साफ़ सफाई के दौरान पेस्टिसाइड्स वगैरह के संपर्क में ना आए। वेट ज़्यादा कैरी या उठाने की कोशिश ना करें। सेल्फ मेडिकेशन से, खुद के इलाज से बचिए। खुद से ख़रीद करके मेडिकल शॉप से एंटीबायोटिक्स वगैरह ना लीजिए। डॉक्टर के बिना परामर्श का एक्सरे या रेडिएशन के संपर्क में ना आए। मैं उम्मीद करता हूँ अगर आप इन चीज़ों को पालन करेंगे तो आपके पेट में आया हुआ जो बच्चा है वो बिल्कुल स्वस्थ रहेगा और आप भी बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे, क्योंकि इस पीरियड में आने वाला बच्चा और बच्चे की माँ दोनों ही स्वस्थ रहना एक चिकित्सक के लिए भी और एक परिवार के लिए भी बहुत जिम्मेदारी होती है इस चीज़ के लिए। तो इस चीज़ को आप फॉलो कीजिए तो दोनों लोग ही स्वस्थ रहेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरी दी गई जानकारी से आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा आपके मन में कोई भी सवाल हो, सुझाव हो, कमेंट कर सकते हैं या प्रत्यक्ष रूप से मेरे तीनों क्लिनिक्स के एड्रेस और मेरा व्हाट्सएप नंबर जो यूट्यूब में दिया हुआ है वहाँ पर भी संपर्क करके मुझे मिल सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।